नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सुपर आईएएस पर। So in a very very worrisome news, India ने भी अब h3n2 की influenza Deaths को रिपोर्ट किया है। आप लोग यहां पे देख पाएंगे ये खबर कल सामने आई थी, India first H3N2 influenza deaths, जिसमें हमें दो डेथ्स कल ही देखने को मिली हैं। एक हमें सबसे पहली डेथ देखने को मिली थी कर्नाटका में और दूसरी डेथ हमें देखने को मिली थी हरियाणा में। कर्नाटका में बात करें तो बयासी साल का एक इंसान है कर्नाटका में जो कि माना जाता है believe to be the first person to die of H3N2 in the country. इनका नाम हिरे गौड़ा है, who was admitted to hospital फरवरी चौबीस को और एक मार्च को इनका यहां पे मृत्यु हो जाती है। He was a diabetic also और वो हाइपरटेंशन से भी सफर कर रहे थे। दूसरा पेशेंट जो कि हरियाणा के थे वो 56 year old lung cancer patient थे who had also tested positive for H3N2 in January. इनकी मृत्यु वेडनेसडे को हुई, यानी कि जस्ट आज से दो दिन पहले इनके ही घर में जींद में इनकी मृत्यु हमें देखने को मिली है। चिंता का विषय इसलिए बन जाता है because पिछले लगभग डेढ़ से दो महीनों से इस पर्टिकुलर फ्लू के जो केसेस हैं वो कंट्री में काफी तेजी से बढ़ रहे हैं और सबसे ज्यादा जो इन्फेक्शंस हैं they are being caused by the H3N2 virus. और चिंता का विषय यह भी है कि इस वायरस की वजह से जो हॉस्पिटलाइजेशन हो रही हैं वो बाकी किसी भी और फ्लू में हमें इतनी हॉस्पिटलाइजेशन के केसेस देखने को नहीं मिलते हैं। इसी के चलते कल जब हमने ये डेथ्स को एनकाउंटर किया तो इमीडिएटली सेंट्रल गवर्नमेंट की जो ministry of health and family welfare है उन्होंने नेटवर्क सेटअप कर दिया in order to monitor the H3N2 virus in real time. ICMR ने भी कुछ एडवाइजरी इशू कर दी है फॉर प्रिवेंटिव मेजर्स की आप लोग इस चीज से बचने के लिए क्या-क्या कर सकते हैं। यहां पर अगेन आप देख पाएंगे union health ministry has said कि it is monitoring the H3N2 influenza outbreak using the integrated disease surveillance programme एक रियल टाइम बेसिस पे। और उन्होंने ये भी कहा है कि हम लोग ट्रैक कर रहे हैं, we are keeping a close watch on morbidity and mortality, specially ऐसे लोगों की जैसे कि बच्चे हुए, जैसे कि बूढ़े हुए, and any people with comorbidities, उनको भी हम लोग प्रॉपरली ट्रैक कर रहे हैं। Not just that, NITI Aayog ने भी इमीडिएटली अनाउंस कर दिया था that we are also going to hold an inter ministerial meeting tomorrow as H3N2 claims two lives in India. तो ये सारी की सारी डेवलपमेंट्स हमें कल ही देखने को मिली हैं और इसी के चलते हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं कि असल में ये H3N2 basically क्या चीज है, इसके लक्षण क्या है, क्यों इसको Hong Kong Flu कहा जाता है और गवर्नमेंट क्या-क्या स्टेप्स ले रही है इससे बचने के लिए। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है Anirudh. यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं, मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। ऑल्सो जो बच्चे 2023 के प्रीलिम्स एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए एक नो नॉनसेंस।
Current affairs crash course हम लोग लेकर आए हैं दोस्तों, जिसमें कि हम लोग पिछले एक साल के सभी current affairs को, उसके साथ जुड़े हुए स्टैटिक कंटेंट को कवर करेंगे और ये सारी की सारी चीजें आपको अवेलेबल हो रही हैं मात्र बारह सौ निन्यानवे रुपए में अगर आप मेरा कूपन कोड Anirudh यूज करते हैं। इसमें आपको सारे के सारे current affairs पिछले एक साल के कवर करवाए जाएंगे। आप इसमें फ्री में भी कोर्स में आ सकते हैं अगर आप मेरी मास्टर क्लासेस में आते हैं जो कि Testbook ऐप पे होती हैं। इसका लिंक अगेन पिन्ड कमेंट में है। अगर आप इसमें क्लास में टॉप करते हैं तो आपको ये वाला कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट भी अवेलेबल करवाया जाएगा। पिछले हफ्ते के विनर्स के नाम आप यहाँ पे देख भी सकते हैं। ऑल राइट, तो सबसे पहले मैं आंकड़ों की बात करता हूं। देखिए, एक रियल टाइम सर्वेलेंस यहां पे करी जा रही है जिसमें कि अलग-अलग तरह के आंकड़े हमारे सामने आ रहे हैं। सबसे पहले तो इन्फ्लुएंजा लाइक इलनेसेस का रियल टाइम सर्वेलेंस किया जा रहा है और सिवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी इंफेक्शंस का भी रियल टाइम सर्वेलेंस किया जा रहा है, जो कि ओपीडी में यानी कि आउट पेशेंट जो होता है और आईपीडी यानी कि जो इन पेशेंट होता है हेल्थ फैसिलिटीज, वहां से केसेस को लिया जा रहा है। उन आंकड़ों के अकॉर्डिंग बताया जा रहा है कि लगभग 3038 लेबोरेटरी कंफर्म्ड केसेस हैं of various sub types of influenza which includes H3N2, इनको रिपोर्ट किया गया है। 3000 से भी ज्यादा लेबोरेटरी कंफर्म्ड केसेस हैं। ये डेटा मार्च 9 तक का है, जिसमें 1245 केसेस जनवरी में आए, 1307 केसेस फरवरी में आए और 486 केसेस मार्च में केवल पहले 9 दिनों में ही आ चुके हैं। अगर आप इसको एक्स्ट्रापोलेट करेंगे तो अगर मार्च का टोटल आंकड़ा देखेंगे तो 1500 से भी हम लोग क्रॉस कर चुके हैं। ये डेटा किसका है? ये data basically influenza like illnesses का है। इसमें इन्फ्लुएंजा के अलग-अलग वायरसेस को इंक्लूड किया जाता है, जैसे कि यहां पर आप H3N2 देख रहे हैं तो H1N1, H2N2, ये सारे के सारे वायरसेस को इंक्लूड किया जाता है। सिमिलरली अगर हम देखें कि टोटल यहां पे एक और डेटा सामने पेश किया गया है of acute respiratory illness and influenza like illness, तो during the month of January 2023 total जो केसेस सामने आए थे वो 3,97,814 केसेस थे, जो कि केवल जनवरी के महीने में रिपोर्ट किए गए थे। यही नंबर बढ़ते हुए फरवरी का महीना जो कि छोटा भी होता है लेंथ में, हमें उसमें 4,36,523 केसेस देखने को मिले और मार्च 2023 के पहले 9 दिनों में जो नंबर है वो 1,33,412 केसेस पे है। इसको अगर आप एक्स्ट्रापोलेट करेंगे तो नंबर पहुंच जाएगा 4,59,530 केसेस पे। यानी कि क्लियरली अगर हम देख रहे हैं कि एक्यूट रेस्पिरेटरी इलनेस वाले जो केसेस हैं वो तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। और इसमें सबसे बड़ा जो चिंता का विषय है जो कि लेबोरेटरीज ने बताया है वो ये है कि जितने भी हम लोग केसेस देख रहे हैं इसमें H3N2 virus is the predominant subtype among the samples which are testing positive for influenza since the beginning of the year. मतलब कि सबसे ज्यादा जो प्रिडोमिनेंट वायरस हमें इन सैंपल्स में देखने को मिल रहा है that is the H3N2 virus. ये वाला जो h3n2 virus है ये कोई नया वायरस नहीं है दोस्तों, आज से लगभग लगभग 50-55 साल पहले की बात है। ये वाला वायरस सबसे पहले हांगकांग में देखने को मिला था और 1968 में एक बहुत बड़ी पैंडेमिक फैली थी हांगकांग में, जिसको कि हांगकांग पैंडेमिक के नाम से जाना जाने लगा और क्योंकि हांगकांग में आया था तो इसलिए इसको Hong Kong flu के नाम से भी जाना जाने लगा था। ऐसा बताया जाता है कि उस टाइम पे इस फ्लू के चलते 1 से लेकर 4 मिलियन लोगों की डेथ हुई थी ग्लोबली, मतलब कि 10 लाख से लेकर 40 मिलियन लोगों की ग्लोबली डेथ हुई थी। It is also considered among the deadliest pandemics in history and it was caused by an H3N2 strain of the influenza A virus. और 1968 की बात है तो ये वाला पैंडेमिक भारत में भी फैला था और यही वाले वायरस के केसेस अब हमें दोबारा देखने को मिल रहे हैं। इसके लक्षणों की बात करें तो इसके जो सिम्टम्स हैं they are very very similar to COVID nineteen के सिम्टम्स। फॉर एग्जांपल यहां पे आपको फीवर, उसके बाद कफ, उसके बाद सांस लेने में तकलीफ होना, वीजिंग होना, सांस लेते टाइम आवाजें आना, उसके बाद न्यूमोनिया होना, उसके बाद सीजर्स होना और ऑक्सीजन की जरूरत होना, ये सारे के सारे ऑलमोस्ट वही सिम्टम्स हैं जो कि हमें कोविड नाइनटीन में भी देखने को मिले थे और वही सिम्टम्स अब हमें h3n2 के इन्फ्लुएंजा वायरस में देखने को मिल रहे हैं। और चिंता का विषय इसलिए बन जाता है because suddenly अब इसको लेकर हमें डेथ्स भी देखने को मिली हैं। कल ही मैंने आपको बताया, जो कल का लेटेस्ट डेटा सामने आया है, एक डेथ हमें कर्नाटका में और एक डेथ हमें हरियाणा में देखने को मिली है जो कि अभी तक रिपोर्ट हुई है। इसी के चलते मिनिस्ट्री के द्वारा कई सारे जो प्रिवेंटिव प्रोटोकॉल्स हैं उनको फिर से सामने लाया गया है। इन्होंने कहा कि भीड़ वाली जगह पे आपको मास्क पहनना है, आपको अपने हाथ बार-बार धोने हैं, आपको अपना कवर, अपना फेस और माउथ कवर करना है, आपको ज्यादा से ज्यादा फ्लूइड्स का सेवन करना है। इसके अलावा अननेसेसरी फिजिकल कॉन्टैक्ट को अवॉइड करना है और अगर आप संक्रमित हैं तो डेफिनेटली अवॉइड करना है। Avoid spitting and social interaction, antibiotics नहीं लेने हैं, रैंडम मेडिकेशन नहीं लेनी है एक्सेप्ट पैरासिटामोल। केवल आप पैरासिटामोल है जो कि आप ले सकते हैं, अगर आप डॉक्टर के बगैर भी पूछे भी ले सकते हैं अगर आपको फीवर होता है, लेकिन उसके अलावा आपको और कोई भी दवा यहाँ पे नहीं लेनी है। पब्लिक हेल्थ मेजर्स भी इन्होंने रिकमेंड किए हैं, सिमिलर जो हमने कोविड नाइनटीन में देखा था, इन्होंने ये भी रिकमेंड किया है advise vaccination of health care workers dealing with the H one N one cases. और अब बल्कि इन्होंने एक और बड़ा कदम लिया है, दवा होती है जो कि h3n2 के लिए डब्ल्यू एच ओ प्रमाणित करता है, that is oseltamivir. इन्होंने ओसेल्टामिवीर को बोला है कि ये पब्लिक हेल्थ सिस्टम के माध्यम से आपको कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाएगी। ये सेंट्रल गवर्नमेंट के ही द्वारा लिया गया स्टेप है। Government has also allowed the sale of oseltamivir under schedule 1 of drug and cosmetic act for wider accessibility and availability. यानी कि प्रिस्क्रिप्शन के माध्यम से आपको ये वाली दवा जो है वो किसी भी केमिस्ट शॉप से भी अवेलेबल करवा दी जाएगी, बिकॉज गवर्नमेंट ने अब इसको स्केड्यूल एच वन के अंडर रखवा दिया है। तो ये फिलहाल कदम है जो कि हम लोग ले रहे हैं और नीति आयोग ने भी अनाउंस किया है कि आज के दिन यानी कि ग्यारह मार्च को वो एक इंटर मिनिस्ट्रियल मीटिंग को होल्ड करेंगे, तो उसमें भी कुछ और नई डेवलपमेंट्स होने वाली हैं जो कि आपके सामने हम लोग पेश करेंगे। तो ये लेटेस्ट है जो कि हमने देखा with respect to H three N two. जो भी नई डेवलपमेंट होगी we will definitely bring this in front of you. Before I go, I D S P के बारे में बता दूं कि इंटीग्रेटेड डिसीजेज सर्वेलेंस प्रोजेक्ट का जो प्रोजेक्ट है, this was basically launched by Ministry of Health and Family Welfare in association with World Bank in the year two thousand four. तो ये रियल टाइम में हमारी कंट्री में होने वाले किसी भी बीमारी के केसेस को ट्रैक कर सकता है और अकॉर्डिंगली फिर रिएक्टिव स्टेप्स ले सकता है। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। As always stay tuned and.